नमस्कार विके बिन्यूस के सुबह के प्रैम टेम में आपका बहुत बहुत स्वागत है अब रुख करते हैं आज की एडलाइन्स पर नागपूर में मिला ओमिक्रॉन का दूसरा मरीज, शेहर में मिला ओमिक्रॉन का मरीज, एम्ज में भरती, दस दिन बाद होगी जांच नागपूर में प्रतीबंदित गुटका प्राज शाखा ने पकड़ा लाखों का गुटका किराना व्यापारी और आटो चालक से बरामत और रुपे उठाने के लिए दोड़ा था मृतिक, ननहा शुभम बस पर पत्राव करने वालों पर मामला दर्ज, उम्रेड मार्क पर हुआ था हाथ्सा और अब खबर विस्तार से गुर्वार को करोना के नए वेरियन ओमिक्रॉन का दूसरा मरीज नाकपर में मिला है दुबई की यात्रा का लोटेस मरीज का एम्स में उपचार चल रहा है प्रशासन ने साफ कह दिया है कि ओमिक्रॉन से डरने की जरूरत नहीं है प्रशासन इसके लिए जरूरी तयारिया कर ली है हाला कि प्रशासन नागरिकों से अपील की है कि कोविट से जुड़े दिशा नर्देशों का कढ़ाई से पालन करने से ही कोविट के नए वेरियन के संक्रमन से बचा जा सकता है सरवादिक मरीज महराष्ट में मिलने से हाला की प्रशासन चिंतित है दुबई से संक्रमन 21 वर्शिय मरीज धंतोली निवासी है वह लोटा है 18 दिसंबर को दुबई से 19 दिसंबर को उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आने पर उसे एम्स में भरती करवाया गया इस दोरान उसके नमूनों को जिनोम सीक्विंसिंग के लिए प्रयोक शाला में भेजने पर उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है दस दिन के बाद उसकी फिर से कोरोना जाच किया जाने की जानकारी एम्स के डॉक्टरों ने दी पहरा मरीज होम कोरंचाइन अफ्रीका से लोटे चालिस वर्षिय पुरुष की 6 दिसंबर को कोरोना की रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी ओमिक्रॉन की पुष्टी होने के बाद जरूरी लाच के बाद उसे एम्स से छुट्टी दे दी गई और होम को रंचाइन कर दिया गया एम्स में ओमिक्रॉन संक्रमितों के लिए अलग व्यवस्थाएं की गई हैं आयुश इमारत में 50 बेड आरक्षित रखे गए हैं वहीं पाए गए ओमिक्रॉन के मरीजों में डॉक्टरों के नुसार कोई लक्षन नजर नहीं आ रहे हैं इस तरह नाखपुर में अब में ओमिक्रॉन संक्रमित मरीजों की संक्या दो पर पहुँच गई है खापरी परिसरस्तित गोदाम में गुरवार सुबह भीशन आग लग गई इसमें खादे सामगरी और इलेक्ट्रोनिक सामान जलकर खाख हो गई मिली जानकारी के मताबिक 14 मील रोट से सटकर विरेन ठककर का वेरहाउस है इसे टीवी इस कंपनी ने किराय पर लिया है इस गोदाम में रिलाइंस कंपनी के सूपर मार्केट की खादे सामगरी, ग्रोसरी, अनाज, ड्राइफ रूट्स, तेल, विबने कंपनी के एसी, कूलर, फ्रिज, टीवी, लैप्टॉप और अन्ने इलेक्ट्रोनिक सामान रखे जाने की जानकारी सूतर द्वारा दी गई ह जबकि आग में बड़े पैमाने पर खादे सामगरी और इलेक्ट्रोनिक सामान जल कर खाक हो गया, इसमें कंपनी का भारी नुकसान हो गया है, आग में कोई हताहा तो नहीं हुआ, कलमेश और मोहपा, वाडी के एक-एक और नागपुर मन्पा के दो दमकल बाहन मौके पर पहुँचे दो पैर करीब ढ़ाई बजे आग पर काबू पाया जा सका, आग के कारण गोदाम का शेट डह गया, शौर्ट सर्किट के कारण आग लगने की आशंग का जताई जा रही है, कलमेश और पुलिस मामले की जाच कर रही है, नागपुर में आबालिक से ग्यांगरे तथा सूरज और दाउ घंशाम कुश्वाहा है, इसके पहले आकाश उदेलाल भंडारी, संदी पशोप पांडरे, फिरोश शेक, शफी शेक, अजय विश्नुदा सुरंकर तथा हर्शल केलाश ठाकरे को गिरफ़तार किया गया था, पीडित नाबालिक की आकाश से मितरता बताई जा रही है, आकाश दो अक्टूबर से नाबालिक का यौन शोशन कर रहा था, उसने अपने मितरों को भी नाबालिक से संबंद बनाने को कहा, यह मामला संबेदन शीर होने से माइडीसी पुलिस ने आरोपियों को पकड़ने के लिए पूरी ताकत लगा दी थी, एक कारोपी, MP भाग गया था, तो बारदात की दुरान उसने आकाश से पुलिस ने पकड़ लिया था, उसने दोनों साथियों के नाम बताए, जिसकी आधार पर ही उन्हें पकड़ा गया तो वक्त हो चलाए छोटे से ब्रेक का, लेकिन बने रही है आफ हमारे साथ सब जानना चाहते हैं, मेरा फेवरिट कालव, मेरा फेवरिट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरिट डिश, पर कोई ये नहीं पूछता की फेवरिट डिश मैं बनाती कैसे हूँ, अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है, वो अच्छे टेस्ट तक पहांची जाता है सुरुची मसाले, खाने में हो रुची, तो घर लाइए सुरुची अपने सपनों के उडान भरने के इच्छा, तो हर किसी की होती है पर पंग भी तो मस्बूत होने चीए, जो देता है, फ्लाइवील अवीशन अकाड़मी एक ऐसा इंस्टिटूट है, जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट हॉस्पिटालिटी और टूरिजम मैनेजमेंट, साथ ही यहां कैमपस इंटिव्यू, गाइदेंस पाइंडस्ट्री एक्सपर्ट, प्राक्टिकल ट्रेनिंग अट एरपोर्ट, एक्सपर्ट फैकल्टी, पर लगपुर में मामा की बारात में शामिल बालक को बारातियों द्वारा उड़ाए गए रुपए उठाने के चक्कर में जान गवानी पड़ी, पुलिस की जांच में इस आश्रे का पता चला, इसी बीच खुडगेश्वर पुलिस ने ट्रैवल्स बस पर पत्राव करने वालों के खिलाफ मामला दर्च किया, पुलिस ने नाबालिक सहित नौ लोगों के खिलाफ मामला दर्च किया है, पांच मर्शी शुबम साजन काकड़े की केजीन ट्रैवल्स की MH12Q 1899 की चपेट म आने से मृत्यों हो गई थी, शुबम परिजनों के साथ मामा की शादी में शामिल होने के लिए आया था, बारातियों द्वारा उड़ाए रुपए उठाने के लिए रोड डिवाइडर की दिशा में दोड़ा, तब ही उम्रेड की दिशा से बस आई, शुबम को अचानक द तोड़ दिया, गौरतरब है कि बुधवार दोपहर उम्रेड मार के कानहा सेलिबरेशन के सामने पार्शिवनी बारातियों द्वारा पिटाई गई जाने के भैसे, बस चालक सूरज कामडी बीवा पर भाग निकला, कुछी दूरी पस्तित, पांडव कॉलेज के सामने शुबह मार कानहा सलिबरेशन लौल, यो ठिकानी सालह यो कासा तलकवा पारशिवनी यो ठिकानों एक लगनाच वरात आलीली उती, त्या टिकानी सलिबरेशन होल समुरद लगनाच वरात रोड वरुश उनी ये तस्तान्न आ, वराती मदली कही लोकानी पैशे नागपुर के कुविड काल में अपनी जान की परवा किये बगैर मरीजों को सेवा देने वाले सरकारी मेडिकार्टाइब मेडिकल कॉलेज और अस्पताल के अस्थाई डॉक्टर स्थाई करने की मांग को लेकर 24 दिसंबर को एक दिवसी सामोहिक अफकाश आंदोलन करेंगे पिछले कुछ दिनों से ये अस्थाई डॉक्टर काला फीता लगा कर मरीजों को सेवा दे रहे हैं राज़ में सभी सरकारी मेडिकल कॉलेज और अस्पताल मिला कर लगबग 500 से अधिक अस्थाई सहाईक प्राध्यापक मरीजों को सेवाए दे रहे हैं कुरोना महामारी में इन अस्थाई डॉक्टरों ने दिन रात मरीजों को सेवा देनी के अलावा प्रशास की कामकास की जिम्यदारी भी संभाली राजिके मेडिकल में अस्थाई डॉक्टर आकस्मिक विभाग से लेकर अती दक्षता विभाग शेलिकरिया ग्रह ब्लड बैंक प्रशास की विभागों में काररत हैं इन सयोगी प्राध्यापकों के कंधों पर मेडिकल का भार है जरूरी होने के बावजूद सरकार सयोगी प्राध्यापकों की सेवा नियमित करने की पहल नहीं कर रही इसका डॉक्टरों को अफसोस है 20-27 दिसंबर के बीच काला फीता लगा कर मरीजों को सेवा देने मध्यावकाश में प्रदशन करने कैंडल मार्च निकालने सामोहिक अवकाश आंदोलन करने के साथ ही 28 दिसंबर से शिंखला आंदोलन किया जाएगा नाकपु क्राइम ब्रांच तथा जोन पांच के दल ने चार लाग रोपे का घुटका बरामत कर किराना व्यापारी और आटो चालक को पकड़ा है रोशन अजाबराम देशमुक दुकान से प्रतीबंदिद घुटके की बिक्री करता है क्राइम ब्रांच की यूनिट तीन को उसकी भनक लग गई पी आई प्रदीब राइन मुर्वार एपी आई मोरे के दल ने योजना बना कर दबिश दी देशमुक ने दुकान के बगल में स्थित कमरे में गुटका छिपा कर रखा था वहां से विबिन ब्रांच के गुटके के बॉक्स मिले है अधिकारियों को वहां बुलाया गया देशमुक के खिलाफ इमामबडा थाने में मामला दर्ज किया गया इसी तरह जोन पांस के डी सी पी मनीश कलवानिया के दल ने न्यू कामठी परिसन में आटो करमांग मेच फॉटी नाइन ए आर एट टू एट सीरो को रोका आटो की तलाशी लेने पर दो लाग तीस हजार रोपे कीमत का विमल और दूसरे गुटके मिले हैं पुलिस ने आटो चालक शाम, मिरसिंग, कटारे, यादव नगर को हिरासत में ले लिया है गुटका तता तीन लाग रोपे कीमत का आटो बरामत कर लिया गया दोनों ही कारवाई से शहर में धड़ले से गुटके की तसकरी किये जाने का पता चला है शांती नगर में एक नराधम ने मतीमन युफ्ती को हवस का शिकार बनाया आरोपी 20 वर्षिय अजय विजय बावने है, पिरिद 20 साल की युफ्ती मतीमन है इसकी अजय को जानकारी थी युफ्ती के माता पिता मजदूरी करते हैं वो 21 दिसंबर को काम पर गए थे, युफ्ती घर में अकेली थी रात साथ बजे अजय की युफ्ती पर नजर पड़ गई वह युफ्ती को एक घर के शौचाले में ले गया वहां उसने जबरन उसके साथ शाररिक संबन बनाए परिसर की एक महिला ने अजय को आ पत्ती जनक अवस्था में देख लिया उसने युफ्ती की माँ को इसकी जानकारी दी उसकी माँ ने बुद्वार को शांगी रगर थाने में इसकी शिकायत दर्च करवाई पुलिस ने बलातकार का मामला तर्च कर अजय को गिराफतार किया तो सुबह के प्रैम टाइम में बस इतना ही लेकिन अन्य खबरों के लिए देखते रही आप वीके बी निउस नमस्कार